Hello ji and welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों के? फुल ऑन सुपर डुपर मौज मस्ती चल रही है कि नहीं ये बता दो। आज हम सुपर एनर्जी के साथ पढ़ने वाले हैं अपना सेवंथ चैप्टर जिसका नाम है transportation in animals and plants. Very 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 important chapter है, बहुत कुछ है इसमें सीखने को इनफैक्ट, और NCERT इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने आपके लिए बना दी है स्पेशल NCERT. ध्यान से देखो, एक एक चीज इसमें हाईलाइटेड है, बस ये आपको अपनी किताब में हाईलाइट कर लेने और आपको चक दे पटे 10 मिनट में आप पूरा रिवीजन कर सकते हो। तो फटाफट वीडियो को करो पॉज, अपनी किताब ले आओ, एक पेन ले लो या पेंसिल ले लो, या फिर अगर हाईलाइट रहे तो, तो चक दे पटे बल्ले बल्ले हो जाना है। और बस देखते जाओ, जो जो चीज़ मैं हाईलाइट करा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, यहीं पढ़ोगे, यहीं सीखोगे, यहीं आप याद भी कर लोगे। इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है। तो चलो चैप्टर का नाम है, शुरू करते हैं, transportation in animals and plants. क्या क्या सीखेंगे हम इसमें कि एनिमल्स यानी कि हम और प्लांट्स, जानवर जो प्लांट्स होते हैं, हम में ट्रांसपोर्टेशन, चीज़ें इधर से उधर किस तरीके से जारी होती हैं, इसके बारे में हम बेसिकली सीखेंगे। तो पिछले कुल चैप्टर में आपने सीखा था कि इंसान को या किसी भी ऑर्गेनिज्म को जीने के लिए क्या चाहिए, फूड चाहिए, वाटर चाहिए और ऑक्सीजन चाहिए सर्वाइवल के लिए। अब इन सारी चीज़ों को ट्रांसपोर्ट तो करना पड़ेगा ना बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में। तो हर एनिमल में इस चीज़ का अलग अलग हिस्सा है, अलग अलग पार्ट्स हैं। ये कैसे हो पाता है? ये हो पाता है सर्कुलेटरी सिस्टम्स के थ्रू, और इस चैप्टर में हम इसी चीज़ को और अच्छे से समझेंगे। पर ये आंटी जी को देख लो, यहाँ पे हमें क्या क्या देखने को मिल रहा है। आंटी जी का एक दिल है, ये हार्ट होता है, ये वेन्स हैं जो ब्लू कलर की हैं, और जो रेड कलर की हैं ये आर्टरीज हैं। भैया ये वेन्स आर्टरीज क्या, आपने तो ऐसे ही बता दिया, टेंशन ना ले, सब कुछ आएगा, सब कुछ आएगा। तो पहला टॉपिक आता है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या क्या है? सबसे पहले आता है ब्लड। ब्लड क्या होता है? फालतू चीज नहीं पढ़ो, जितना हाईलाइट है उतना हाईलाइट कर लो, क्योंकि उससे बाहर कुछ भी नहीं आ रहा होगा। देखो ब्लड होता है, blood is the fluid which flows in blood vessels. It transport substance like digested food from the small intestine to the other part of the body. It carries oxygen from the lungs to the cells of the body. It also transport waste for removal from the body. पूरे 5 नंबर का क्वेश्चन बन गया कि भैया ब्लड होता क्या है। सबसे पहले ब्लड एक फ्लूइड है जो कि बॉडी के वेसल्स में बहता है और ट्रांसपोर्ट करता है सब्सटेंसेस को, जैसे कि डाइजेस्टेड फूड को, कहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन में और बाकी के अलग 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 पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट करता है। उसके अलावा ये ऑक्सीजन भी कैरी करता है लंग्स में और थ्रू आउट द बॉडी। उसके अलावा ये वेस्ट रिमूवल को भी करता है। तो ये सारे हमें पता चल गया कि ब्लड होता क्या है, करता क्या है। ऑल्सो ब्लड जो होता है वो बना होता है एक फ्लूइड से जिसे कहते हैं प्लाज्मा। ब्लड के अंदर जो लिक्विड सब्सटेंस है that is plasma. अब इस प्लाज्मा के अंदर क्या होते हैं, कुछ अलग अलग तरीके के सेल होते हैं जो कि अब हम पढ़ेंगे क्या होते हैं। तो एक तरह का देखो, तीन बेसिक तरह के सेल होते हैं। पहले होते हैं रेड ब्लड सेल, फिर होते हैं व्हाइट ब्लड सेल और फिर फिर होते हैं प्लेटलेट्स। ठीक है जी, एक एक करके तीनों को पढ़ेंगे फुल एनर्जी के साथ। सबसे पहले बात करते हैं one type of cell are the red blood cell, जिनको कहते हैं आरबीसी।
अब इस आरबीसी में रेड बनाने वाली चीज पता है क्या होती है? रेड पिगमेंट होता है जी हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन क्या होता है देखो जी, अब यहाँ पे मैंने अलग हाईलाइट इसलिए करा है क्योंकि ये पूरा ग्रीन जो है ये बताता है कि हीमोग्लोबिन क्या होता है। तो जी हीमोग्लोबिन जो करता है, बाइंड करता है ऑक्सीजन को and transport it to all parts of the body and ultimately to all the cell. It will be difficult to provide oxygen efficiently to all the cell of the body without hemoglobin. The presence of oxygen makes blood appear red. तो हमने क्या क्या समझा? सबसे पहले तो हीमोग्लोबिन का काम क्या है कि ऑक्सीजन को बाइंड करता है और ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है बॉडी के अलग-अलग हिस्सों में और अल्टीमेटली हर छोटे-छोटे सेल तक बॉडी के। उसके अलावा अगर हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन कम हो जाता है तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन डिफिकल्ट हो जाता है, very important. And third point है कि इसके प्रेजेंस की वजह से ही हमारा जो ब्लड है वो लाल कलर का नजर आता है। क्लियर? अब आप किसी को भी, कोई भी आपसे पूछेगा तो आप आराम से ये सब चीज़ें बता सकते हो और यही मेन एम होना चाहिए आपकी पढ़ाई का। मार्क्स लाना एम नहीं होना चाहिए, बट ये जो कॉन्सेप्ट है ना यार, कल को कोई रोड चलता बंदा भी आपसे पूछ ले कि हीमोग्लोबिन क्या होता है यार, ये तीन पार्ट्स पॉइंट्स अगर तुम्हें ध्यान है ना तो तुम झट से बता दोगे। सॉरी सॉरी सॉरी, क्या कर दोगे? झट से बता दोगे। तो अगला देखते हैं, इसी तरीके से देखेंगे, इतने ही एनर्जी के साथ समझेंगे तो पूरी एनर्जी बनाए रखो। अगला है भैया व्हाइट ब्लड सेल। क्या होता है ये व्हाइट ब्लड सेल? देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसके एकदम प्रैक्टिकली समझेंगे। कभी तुम्हें चोट वोट लगी है? ऑफ कोर्स लगी होगी। कभी तुमने देखा है कि हमारी चोट ऑटोमेटिक कैसे ठीक हो जाती है? हाउ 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 ये होती है व्हाइट ब्लड सेल्स की वजह से। तो ये वो सेल्स हैं हमारे ब्लड में जो कि फाइट करते हैं अगेंस्ट जर्म्स, यानी कि जो कि हमारी बॉडी में एंटर कर सकते हैं। हमें बुखार आता है तो हम अपने आप ठीक हो जाते हैं, जुकाम होता है कुछ दिन बाद ठीक हो जाता है, ये सारी चीज, चोट लगती कट लग जाता है अपने आप ठीक हो जाता है। ये सब हो पाता है इन्हीं ब्लड सेल्स की मदद से। कभी देखा कट लगता है उसके बाद वहां पे खुरंट बन जाता है, तो ये जो क्लॉट है ये फॉर्म हुआ है क्योंकि वहां पे, अब देखो ये तो हो गया। अब उसके बाद बात करते हैं किस चीज की, हम बात करेंगे कि जो चोट लगने के बाद वहां पे खुरंट बन जाता है वो बन पाता है प्लेटलेट्स की मदद से, जो कि हमारे ब्लड का थर्ड हिस्सा है। तीन चीजों की बात हो रही थी ना, WBC, white blood cell, red blood cell and platelets. तो समझ में आ गया, ये था काम मेन प्लेटलेट्स का। अब हमने ब्लड पढ़ लिया, हमने क्या पढ़ रहे थे, हम यहाँ पे सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहला पार्ट था हमारा ब्लड। अगला पार्ट आता है ब्लड वेसल्स। तो ब्लड वेसल्स है क्या? देखो भाई, हमारी बॉडी में ब्लड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो पाइप्स कह सकते हो, बहुत बेसिक भाषा में जो पाइप्स हैं उन्हें कहते हैं ब्लड वेसल। अब हमारी बॉडी में दो मेन तरह के ब्लड वेसल हैं, एक तो है आर्टरीज, दूसरी है वेन्स। वेरी गुड, देखो यही पढ़ना था ना हमको, यही आया था। अब दे-, देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं जी आर्टरीज की। ये जो आर्टरीज हैं इनका मेन काम क्या है कि ऑक्सीजन रिच ब्लड को हार्ट से थ्रू आउट बॉडी में पहुंचाना। अब यार ये तो तुम्हें पता है ना हमारी हार्ट में क्या होता है, पंपिंग होती है। अभी हम हार्ट भी पढ़ेंगे अच्छे से, बट अभी बेसिक तो तुम्हें पता है ना हार्ट का काम क्या है। तो अपने हार्ट में है ऑक्सीजन से भरा हुआ ब्लड, एकदम फ्रेश ब्लड ऑक्सीजन वाला। आर्टरीज के थ्रू ये ब्लड पूरी बॉडी के अलग-अलग हिस्से में जाएगा। अब क्योंकि ये ब्लड जो है बहुत तेज़ी से फ्लो करता है रैपिड रेट में, तो इसका प्रेशर बहुत हाई, बहुत हाई होता है। अब प्रेशर हाई है तो आर्टरीज थिक होती हैं, थिक इलास्टिक होती हैं। ऐसा नहीं हो पतली होगी तो पता चला फट जाए, ज़्यादा प्रेशर आया तो नस फट गई, ऐसा नहीं होता ना। अब देखो, कभी आपने अपने ऐसे हाथ पे फिंगर रखा है, देखो यहाँ फोटो है, ये जैसे डॉक्टर चेक करते हैं, इसको कहते हैं पल्स चेक करना। एक्चुअली ये पल्स जो है, आप पता है टच किसको कर रहे हो, यहाँ पे आप अपनी आर्टरी को टच कर रहे हो, और आर्टरी में इतनी तेजी से डुक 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 क्या होता है, ब्लड फ्लो कर रहा होता है कि हमें वो ऐसा थ्रॉबिंग जैसे डुक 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 ऐसे फील होता है। और ये इसे क्या कहते हैं हम, पल्स रेट कहते हैं। और ये पता होना चाहिए कितना होना चाहिए नॉर्मल। ये है आपकी एक्चुअल साइंस। मुझे बड़ा मजा आता है यार ये वाली साइंस पढ़ने में और पढ़ाने में भी, क्योंकि आप देखो अभी तक तुम्हें पता ही नहीं था पल्स क्या होता है, बट अब तुम्हें ये भी पता है कि पल्स क्या होता है, अब तुम्हें ये भी पता है कि पल्स कहाँ से आती है, तुम्हें ये भी पता चल जाएगा कि पल्स रेट क्या होता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो अब मैं बताऊंगा, बताऊंगा वो क्या है कि एक आम आदमी, एक नॉर्मल हेल्दी बंदा कैसे पता करोगे कि हेल्दी है? बस तुम उसकी पल्स चेक कर लो, काउंट करो एक मिनट में 72 से 80 बीट्स, अगर वो भाई आती है पल्स तो वो एकदम नॉर्मल है, हेल्दी है। और तुम्हें पता है पल्स में इतनी पावर होती है कि बहुत अच्छे डॉक्टर सिर्फ पल्स देख के बता देते हैं कि कौन से बॉडी पार्ट में बीमारी है, इतनी पावर होती है। अब तुम सोचते हो कि भैया एक बात बताओ यार, डॉक्टर तो पाँच मिनट, पाँच मिनट क्या दस सेकंड में बता देता है, वो क्या एक मिनट तो नहीं वेट करता। तो ये मैथ्स है जी। तुम्हें एक बात समझ में आ गई कि एक सिंपल सी बात है, एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं, सिक्सटी सेकेंड्स में एट्टी बार बीट करना चाहिए। अब तुम थर्टी सेकेंड्स में कितनी बार बीट करना चाहिए? फोर्टी बार। सिमिलरली तुम ऐसे कर करके दस सेकंड का निकाल लो और बस चेक करो कि दस सेकंड में कितनी बार बीट हुआ, और अगर वो एवरेज सही आया तो सेम बात पड़ी। तो समझ में आ गया ना? चलो वेरी वेरी गुड, ये थी एक्चुअल साइंस। अब तुम यूज कर सकते हो साइंस को। अब बात करते हैं जी इसके काउंटर पार्ट की, यानी कि हमने ये तो समझ लिया कि जो एकदम रिच ब्लड है, ऑक्सीजन वाला ब्लड है, वो बॉडी में जाता है with the help of arteries. But arteries की बहनें होती हैं वेन्स, और वेन्स का क्या काम होता है, ये वो वेसल्स हैं जो वो वाला ब्लड होता है ना थोड़ा गंदा, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भरी पड़ी है, जो पूरे बॉडी पार्ट में अलग अलग जगह है, उस सारे ब्लड को ये पहुंचाती हैं वेन्स दिल तक, यानी कि हमारे हार्ट तक। और ये जो वेन्स हैं इनकी वॉल्स थोड़ी थिन होती हैं, क्यों? क्योंकि इनका प्रेशर इतना तेज़ नहीं होता। बट वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। वॉल्स क्या होते हैं? वॉल्व मतलब ऐसी एक ऐसा गेट बना देना जो सिर्फ एक साइड का रास्ता अलाउ करता है, दूसरी साइड का रास्ता अलाउ नहीं करता है। तो सिर्फ हार्ट की साइड जा सकता है ये ब्लड, वापस नहीं जा सकता। ऐसा नहीं होगा उल्टी साइड चला जाए।
ये डायग्राम बहुत बहुत सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है, तो इसको अभी ध्यान से हम शायद मे बी इस पर फिर से आएंगे। चलो पहले आगे थोड़ा और समझ लेते हैं कि कैपिलरीज, अब कैपिलरीज क्या होता है। देखो <clears throat> दिख रहा है आर्टरीज जब आगे जाती हैं तो वो और छोटी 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 डिवाइड हो जाती हैं, जिनको कहते हैं कैपिलरीज। एंड यहाँ कैपिलरीज से ये वेन बन जाती हैं। तो आपको समझ में आ रहा है ये जो कैपिलरीज हैं ये आर्टरीज से भी जॉइंट है, ये वेन से भी जॉइंट है। और ये इतना छोटी क्यों हुई? क्योंकि ये छोटे छोटे होके ही हमारे अलग अलग सेल्स में, अलग अलग पार्ट्स में जाके डिवाइड होती है, फिर वहाँ पे ऑब्जर्व हो जाता है, जो भी ऑक्सीजन आती है या सी ओ टू देनी होती है, वो दोनों काम हो जाते हैं। आया समझ में? शाबाश। नहीं कोई छोटी सी भी दिक्कत है ना तो कमेंट कर देना, टेंशन नहीं लेने का। अब बात करते हैं अगला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि हार्ट। भैया हार्ट, दिल, पिक्चरों वाला दिल नहीं कि मैंने तुमको दिल दे दिया, ये तो कोई गाना ही नहीं है, मैंने क्या गा दिया, छड्डो जी। पढ़ते हैं। जो हमारा हार्ट होता है ना, ये एक ऐसा ऑर्गन है जो कि बीट करता है कंटिन्यूसली सालों साल एज अ पंप, और हमारे ब्लड को ट्रांसफर ट्रांसफर करता है और कैरी करता है उसमें सब्सटेंस। मतलब आप इमेजिन करो एक पंप है जो कि सालों साल काम करता है विदाउट मतलब कुछ ज़्यादा मांगे, बस खाना खा लो। ये फ्यूल के नाम पे क्या है, खाना ठूस लो और ये काम करता रहेगा। कितनी बड़ी बात है यार, कितनी बड़ी बात है, सोचो कितनी बढ़िया चीज़ है ना हमारे पास। हमारी बॉडी के अंदर एक पंप लगा हुआ है जो कि सिर्फ खाना मांगता है और काम करता रहता है। So this is so amazing right, ये साइंस है। तो अब ये तो हमें पता चल गया करता है, बट बात करते हैं कैसे। उससे पहले ये आप चकाचौंध आपके सामने आ गया है तो इसको वो आप फोटो खींच लो इसका, कैसे मैं आपको बताऊं कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा यार मतलब, ठीक है। तो देखो भैया जो हार्ट है ना वो अलग अलग चार हिस्सों में बटा होता है। तो जो अपर टू चैम्बर्स होते हैं, ये ऊपर वाले दोनों, इन्हें कहा जाता है एट्रियास, मतलब <clears throat> या फिर कह सकते हो एक इंडिविजुअल को कहते हैं एट्रियम। तो ये राइट एट्रियम होता है, ये लेफ्ट एट्रियम होता है। और नीचे वालों को कहते हैं जी वेंट्रिकल, ये वाले हैं वेंट्रिकल, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल। ये फोटो आपको बनाना प्रैक्टिस करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। अब ये जो पार्टीशन है आपको दिख रहा है चार एक दो तीन चार, चार चेम्बर्ड हार्ट होता है हमारा। कितना चेम्बर्ड? चार चेम्बर्ड, वेरी गुड। साइज क्या होता है, अपने हाथ को ऐसे फिंगर्स को ऐसे बंद करोगे अपने हाथ को, तो ये जो पूरा घूसा, जिसे कहते हैं ना घूसा मार दो डिश डिश, वो जो घूसा बनता है ना, ये साइज होता है हमारे हार्ट का। और ये थोड़ा सा हल्का लेफ्ट साइड में होता है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब ये समझते हैं ये चार चैम्बर्ड क्यों होता है। भैया ये चार अलग अलग चेम्बर, ये पार्टीशन इसलिए है ताकि जो मिक्सिंग है, भाई हमें पता है हमारा ब्लड कर क्या रहा है, ऑक्सीजन को लेके ब्लड में डालता है और पूरी बॉडी में पहुंचाता है। और फिर जो गंदा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड घुसी पड़ी है वो वाला ब्लड को वापस यहाँ लाता है और यहाँ पे फिर से उसको पंप करता है ठीक करके। तो समझ में आ रहा है ये पंप करने का काम करता है। तो अब भाई ऐसे दोनों तरह के ब्लड मिक्स ना हो जाएं, इस वजह से यहाँ पे ये पार्टीशन बना रहता है। तो आगे समझ में ये पार्टीशन क्यों रहता है।
अब बात करते हैं जी हार्ट बीट के बारे में। बहुत सिंपल छोटी सी चीज़ है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। जो हमारी वॉल होती है ना चेम्बर की अलग अलग, वो किसकी बनी होती है? मसल्स की बनी होती है। ऑफकोर्स बॉडी के अंदर लोहा पत्थर तो है नहीं। अब ये जो मसल्स हैं ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं रिदमिकली, डुक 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 डुक, हमारे हार्ट की आवाज़ ऐसी आती है ना, इसी को कहते हैं हार्ट बीट। तो ये जो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होता है और फिर रिदमिक रिलैक्स रिलैक्सेशन होता है, इसे कहा जाता है एक हार्ट बीट। हमारा दिल एक बार धड़का, जिसमें एक्चुअल उसने पता है क्या करा है, पंप करा है। एक बार वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ, रिलीज हुआ, ये कहते हैं हार्ट बीट। और हार्ट बीट सुनने के लिए आप क्या यूज़ करते हो, एक स्टेथोस्कोप यूज़ करते हो। ये एक डिवाइस होता है जो कि साउंड, हार्ट बीट के साउंड को एम्पलीफाई करता है। और इसमें क्या क्या होता है, एक चेस्ट पीस होता है, एक ट्यूब होता है और एक ईयर पीस होता है। एंड ये डॉक्टर्स यूज़ करते हैं। इसके पर ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ही घटिया लीचड़ क्वेश्चन होगा, तुम्हें खुद आ जाना चाहिए, इसमें दिमाग नहीं लगाना। चलो जी ओके जी, अब अगला पार्ट हम ये आ, ये ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है, प्लांट्स में कैसे काम करता है। देखो अब बूझो भाई जो है अपने बूझो भाई तो आप जानते होंगे, यस अपने बूझो भाई, वो सोच रहे हैं कि ये जो स्पॉन्जेस और हाइड्रा ये क्या है, प्लांट्स हैं, क्या इनके पास ब्लड होता है? तो देखो एनिमल जैसे कि स्पॉन्ज और हाइड्रा ये एक्चुअली क्या है, ये बीच की कैटेगरी में आते हैं ना, ये एनिमल्स हैं ना ये प्लांट हैं। तो ये एकदम जैसे कि फंगी हो गया ये सब, तो ये ये एनिमल्स की मानी जा रहे हैं स्पॉन्जेस और हाइड्रा। क्या इनके अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम होता है? तो एक्चुअली में नहीं होता है, ये डू नॉट पोजेस करते हैं, लिखा गया clearly, do not possess circulatory system. अब जो वाटर होता है जो इनको चाहिए फूड और ऑक्सीजन के लिए, वो इनकी बॉडी के थ्रू ही इनके अंदर घुस जाता है। और ये बॉडी, ये जो वाटर है इनके अंदर वेस्ट मटेरियल कार्बन डाइऑक्साइड के थ्रू बाहर भी आ जाता है। तो इनका ये सिस्टम होता है। अब बात करते हैं अगले टॉपिक की, दैट इज एक्सक्रीशन। अब हमने सर्कुलेशन की बात कर ली, अब एक्सक्रीशन की बात करते हैं। अब हमने लास्ट पुराने चैप्टर्स में पढ़ा कि जैसे हम सांस अंदर लेते हैं फिर बेकार सांस बाहर भी निकाल देते हैं, और आपने ये भी पढ़ा कि हम खाना खाते हैं डाइजेस्ट होके फिर वो पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाता है, राइट। बट और भी बॉडी में एक्सक्रीशन होते हैं किस तरीके के? देखो भाई जो हमारे सेल्स हैं वो जब अपने फंक्शन परफॉर्म परफॉर्म कर रहे होते हैं तो कुछ सर्टेन वेस्ट प्रोडक्ट निकलते हैं जी, रिलीज होते हैं जो कि टॉक्सिक हैं, गंदे हैं, तो इनको बॉडी से निकालना होता है, ये बॉडी का सिस्टम है। अब ये जो प्रोसेस है इसके रिमूवल का, वेस्ट प्रोड्यूस्ड का, इन्हें कहा जाता है एक्सक्रीशन, जो कि मुझे पता है आपको पता था, है ना। अब वो पार्ट्स जो इन्वॉल्व होते हैं एक्सक्रीशन में उन्हें कहा जाता है एक्सक्रीटरी सिस्टम। कौन सा सिस्टम? एलविश भाई वाला सिस्टम नहीं, एक्सक्रीटरी सिस्टम, क्योंकि बेटा इसी से फायदा होगा, उससे नहीं होगा। अब समझो, अब बात करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम इन ह्यूमंस के बारे में, तो उसमें बड़ा रोल प्ले करती हैं किडनीज। अब आपको हम वापस लेके चलते हैं इसी सफ़र पर, इस वाले फोटो के लिए ये वाला, ये वाला फोटो थोड़ा ध्यान रखना, एक्चुअली नीचे भी आएगा तो नीचे वाला ही दिखा देते हैं।
देखो किडनी का काम क्या होता है, किडनी फिल्टर है हमारी बॉडी का, जिसमें कुछ भी डालो फिल्टर होकर निकल जाता है। अब जैसे ही जो हमारा ब्लड है वो हमारी दोनों किडनियों में पहुंचता है, वहाँ पे क्या है, यूजफुल और हार्मफुल दोनों सब्सटेंस है हमारे ब्लड के अंदर। तो जो यूजफुल सब्सटेंस है हमारे ब्लड का वो अब्जॉर्व कर लेती है ये किडनी और पूरी बॉडी तक सारे सेल्स में पहुंचा देती है। और जो ऐसा सब्सटेंस है, the water dissolved in the waste dissolved in water are removed as urine. अब भाई जो हमारे बॉडी में जो ब्लड था उसमें जो लिक्विड वेस्ट था वो बाहर निकल जाता है वाटर के थ्रू एज यूरिन। सुसु जाते हैं ना वही। From the kidney the urine goes into the urinary bladder. अब किडनी से ये पानी निकला बेकार का और कहाँ गया, यूरिनरी ब्लैडर में। ये देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट है हद से ज़्यादा। मतलब कितना मैं बोलूँ तुम्हें कि इसको रट लो रट लो, ईजी बहुत है पर बच्चे फिर भी प्रैक्टिस नहीं करते, तो तुम करोगे। ये क्या है, किडनी है, किडनी में फिल्ट्रेशन हो गया, फिल्ट्रेशन हो गया, ये यूरेटर के थ्रू गया कहाँ, यूरिनरी ब्लैडर में। यहाँ पे हमारा लिक्विड जो सुसु होती है वो स्टोर हो जाती है। और फिर यूरेथ्रा कि जब हम सुसु करने जाते हैं ना तो वहाँ पे इस पार्ट के थ्रू वो निकल जाती है। आया समझ में? तो अब ये क्या है, अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ समझो, ये you ureter समझ में आ गया ना, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें यूरिन निकलती है। अब यूरिन कंसिस्ट बनती किससे ये पता होना चाहिए मेन। अब एक एडल्ट ह्यूमन जो देखो, एडल्ट ह्यूमन जो होता है वो नॉर्मली 24 घंटे में लगभग 1 से 1.8 लीटर्स की यूरिन अपनी बॉडी से बाहर निकालता है। ये एवरेज है। अब तुम ऐसे काउंट तो कर नहीं सकते तुम कितनी बार जाते हो। और यूरिन कंसिस्ट करती है 95% वाटर ही होता है, 2.5% यूरिया होता है जो कि वेस्ट है, और बाकी 2.5% अदर वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि आप सीनियर क्लासेस में अगर बायो ले ली तो, तो खूब पढ़ोगे दबा के। तो उसके अलावा एक तो चलो ठीक है, ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया जी कि हम भाई सुसु जाते हैं उसमें इतने वेस्ट निकल जाता है, ऐसे होता है, ये पूरा सिस्टम हमने समझ लिया ह्यूमन एक्सक्रीटरी का। एक और तरीका है जिससे हमारी बॉडी में एक्सक्रीशन होता है, वो है पसीना। कभी आपने देखा है कितना पसीना आता है और हमें पसीना क्यों आता है यार? एक्चुअली हमारे पसीने में सॉल्ट और वाटर, ये दो चीज़ें होती हैं। और इसको प्रूव करने के लिए कभी आपने देखा है कई बार गर्मियों में जब पसीने के निशान सूखते हैं तो वाइट पैच, वाइट निशान पड़ जाता है, स्पेशली बगल में, क्योंकि वहाँ ज़्यादा पसीना आता है। तो एक्चुअली सिस्टम वो निशान वाइट इसलिए क्योंकि वहाँ पे सॉल्ट छूट गया, पानी तो उड़ गया, सॉल्ट छूट गया। अब ये होता क्यों है, इसके लिए आपको एग्जाम्पल समझना पड़ेगा। सबसे पहले एक मटके का। कभी मम्मी से सुना है कि मटके में पानी ठंडा रहता है? मटका, मिट्टी का मटका देखा है ना, उसमें क्या है, पानी ठंडा रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि उसमें छेद होते हैं, बहुत हल्के, बहुत छोटे छोटे, उन छेद में से पानी निकलता रहता है, इवेपोरेट होता रहता है, जिसकी वजह से उसके अंदर पानी के पार्टिकल्स की वजह से वो ठंडा रहता है, पूरा पॉट ठंडा हो जाता है क्योंकि पानी लगातार इवेपोरेट कर रहा है, रुक नहीं रहा उसके अंदर।
जो कूलिंग हो रही है। और ये सेम सिस्टम हमारी बॉडी के अंदर भी होता है। हमारी बॉडी अपने आप को कूल, देखो गर्मियों में क्या होता है, बहुत गर्मी लगती है, तो बॉडी खुद को कूल रखने के लिए धीरे धीरे पानी को हमारे स्किन के अंदर से थ्रू इवेपोरेट करती है, इससे हमारी स्किन ठंडी रहती है। समझ में आ रहा है? वेरी गुड। अब बात करते हैं transport of substance in plant, very very important. इसको भी आप सीनियर क्लास में बहुत धुआंधार तरीके से पढ़ोगे। तो भैया प्लांट्स आपको पता है कि फोटोसिंथेसिस से खाना बनाते हैं और रूट्स में से अपने न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, ये बेसिक चीज़ें आपको पता है। और फोटोसिंथेसिस कैसे होता है ये भी पता है। बट अब फोटोसिंथेसिस से खाना बन के कहाँ जा रहा है और कैसे जा रहा है, और रूट से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ऊपर कैसे पहुँच रहे हैं, इसकी बात कर रहे होंगे हम बेसिकली। तो देखो ये क्या है, ये जाइलम वेसल्स हैं। एक्चुअली जाइलम का बहुत ही क्लोज डायग्राम है। अब ये जाइलम क्या होता है, ये उड़ गए ना, आधी बातें उड़ गई, देखो बताता हूँ, रुको रुको रुको, अभी वापस आएंगे यहाँ पे बताता हूँ। हाँ जी, तो देखो प्लांट्स के अंदर एक पाइप लाइक वेसल्स होते हैं, पाइप जैसे वेसल्स होते हैं, जो कि क्या करते हैं, तो वाटर को ट्रांसपोर्ट करते हैं और न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं फ्रॉम the soil, soil से उठाते हैं और पूरी बॉडी तक ले जाते हैं। अब ये जो वेसल्स हैं एक स्पेशल सेल से बने होते हैं और इन सेल को कहा जाता है वस्कुलर टिश्यू। क्या कहा जाता है? ये सेल जो है ये कहा नहीं जाता, ये सेल बनाते हैं एक वस्कुलर। और भैया ये वस्कुलर टिश्यू क्या है? वस्कुलर टिश्यू मतलब पाइप जैसा टिश्यू, जो पाइप वाला काम करे। अब ये जो टिश्यू है एक स्पेशल तरीके के सेल्स के ग्रुप से बना होता है, जिसका एक स्पेशलिस्ट काम होता है, एक स्पेशलाइज्ड फंक्शन होता है। और ये वस्कुलर टिश्यू जो है transport of water and nutrients का काम करते हैं प्लांट में, इन्हें कहा जाता है xylem, X Y L E M. अब आप इसको भूलेंगे नहीं, क्या नहीं करेंगे, भूलेंगे नहीं, दिमाग बैठा लेंगे बिल्कुल तगड़े से, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। जाइलम, जाइलम क्या है? जाइलम एक टिश्यू है, वस्कुलर टिश्यू है, जिसका स्पेशलाइज्ड काम क्या है, क्या काम है? ट्रांसपोर्ट करना वाटर और न्यूट्रिएंट्स को सॉइल से थ्रू आउट द बॉडी. अब ये जो जाइलम है ये फॉर्म करता है continuous network of channels that connect root to the leaves. ये क्या है एक्चुअली, एक बहुत टिपिकल लैंग्वेज लिख दी, बट बेसिक बात ये लिखी है कि ये सेल है, इस सेल का काम क्या है कि सॉइल में से न्यूट्रिएंट और पानी को उठाओ और लेके जाओ कहाँ, स्टेम में और ब्रांचेस में और पूरी बॉडी में प्लांट की इसको पहुंचा दो, यही काम करता है। यहाँ पे आप इसका फोटो देख सकते हैं, ये बहुत जूम कर रखा है। एक्चुअली रूट के हेयर होते हैं ना, रूट के बाल निकले होते हैं। कभी आपने कोई भी प्लांट वगैरह वैसा देखा होगा नीचे से तो उसमें बाल बाल जैसे होते हैं। एक्चुअली वो क्या करता है, उनका मेन काम क्या है, सरफेस एरिया बढ़ा देता है। और उसके अंदर कौन सा सेल होगा अगर आप काट के देखेंगे तो करेक्ट जाइलम होगा। इस जाइलम की मदद से ही ये पानी और न्यूट्रिएंट्स ज़मीन के अंदर से ऊपर पूरे पेड़ में जा पा रहे हैं।
सॉर्टेड, बढ़िया। अब जाइलम का भी भाई बहन जो भी आप कह लो वो भी होता है, सिंपल काम है, जो कि होता है फ्लोएम। क्या? P H L O E M, phloem. Phloem क्या करता है? अब जो फूड है जो बन गया लीव्स में बना, अब ये जो फूड है ये पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट भी तो होगा, ये होता है सिमिलर वस्कुलर टिश्यू की मदद से, जिसको कहते हैं फ्लोएम। तो जाइलम और फ्लोएम ये दोनों का काम होता है ट्रांसपोर्टेशन प्लांट्स में संभाल लेना, और ये संभाल लेते हैं, बढ़िया। और लास्ट पार्ट आता है हमारा ट्रांसपीरेशन, जो कि बहुत ईजी हमने पढ़ भी लिया है, क्लास सिक्स में आपने पढ़ा था कि प्लांट्स जो हैं वो बहुत सारा वाटर रिलीज करते हैं ट्रांसपीरेशन प्रोसेस में। अभी होता क्या है, पढ़ा भी था उस समय, फिर पढ़ लेते हैं। देखो क्या होता है, प्लांट्स जो है बहुत सारे मिनरल न्यूट्रिएंट्स और पानी ये सब अब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से, उन्होंने कर लिया। अब जो सारा वाटर है वो नहीं यूटिलाइज करता है प्लांट, तो वो बाकी के वाटर को क्या करता है, इवेपोरेट होके धूप की मदद से इवेपोरेट होता है और वो उड़ जाता है। अब उड़ता कहाँ से, कहाँ से निकलता है, सो, घुस तो गया सॉइल से, निकलेगा कहाँ से, तो वो निकलता है स्टोमेटा। ये स्टोमेटा कहाँ होता है, हर लीव में छोटे छोटे बहुत छोटे छोटे छेद होते हैं, जब आप उसको माइक्रोस्कोप से देखोगे तब दिखेंगे। यहाँ से इन छोटे छोटे लीव्स में से वो पानी उड़ जाता है, और इसी उड़ने के प्रोसेस, पानी के उड़ने के प्रोसेस को कहते हैं हम ट्रांसपीरेशन। क्या बोलेंगे, the evaporation of water from leaves generate a suction pull. Suction pull मतलब खिंचाव, है ना, which can pull water to great height in the tall trees. Transpiration also cools down the plant. अब हम एक सोच के देखो, सेम चीज़ हो रहा है, सेम सिस्टम है। हमारी बॉडी के अंदर पानी था, हमें ठंडा होना था, तो सिस्टम कैसा बना कि ये पानी हमारी बॉडी से निकलेगा और बॉडी से होते हुए इवेपोरेट हो जाएगा, जिसके बीच में क्योंकि ये पानी हमारी बॉडी के अंदर से निकला है बार बार, तो बॉडी ठंडी हो जाएगी। सेम चीज़ प्लांट में, प्लांट के अंदर पानी था वेस्ट, तो प्लांट को ठंडा भी होना है, तो ये सिस्टम ऐसा बना कि स्टोमेटा की वजह से जो प्लांट पानी निकलता है वो पूरे प्लांट को ठंडा हुआ करता हुआ जाता है। क्लियर? तो बस इसी के साथ इतना सा था ये चैप्टर, बहुत मज़ेदार था, मुझे बड़ा मज़ा आया पढ़ने में, पढ़ाने में। अब आप बताओ आपको पढ़ने में इतना ही मज़ा आया कि नहीं आया। Ammonia, artery, blood, blood vessel, capillary, circulatory system, dialysis. Dialysis थोड़ा सा और बता देता हूँ क्या होता है। हमारी जो बॉडी है ना, मतलब हमारी बॉडी के अंदर जो किडनी है, किडनी कई बार हमारी काम करना बंद कर देती है ना, किडनी खराब हो जाती है। तो डायलिसिस एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे हम आर्टिफिशियली किडनी के काम को मशीन्स के थ्रू करवाते हैं, बंदा पूरे टाइम हॉस्पिटलाइज रहता है, and that is called dialysis. आया समझ में? एक्सक्रीशन पता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम, हीमोग्लोबिन बहुत अच्छे से पता है, heart beat, kidney, phloem, plasma ये भी पढ़ लिया। ब्लड के अंदर होता है ना प्लाज्मा, लिक्विड पार्ट, प्लाज्मा के अंदर तीन चार चीज़ें होती है, प्लेटलेट होती है, रेड ब्लड सेल होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल होते हैं। पल्स भी पता है, रूट हेयर, स्टेथोस्कोप अच्छे से पता है, डॉक्टर साहब यूज करते हैं, स्वेट पसीना, tissue, urea, ureter, urethra, uric acid, ये सब क्या है, यूरिक एसिड ये कहाँ होता है, हमारी जब वॉशरूम जाते हैं ना तो जो यूरिन होती है उसमें होता है ये।
यूरिनरी ब्लैडर जहाँ पे यूरिन स्टोर होती है, वेन जो क्या काम करता है बताओगे आप, डब्ल्यूबीसी और जाइलम। तो ये सारी चीज़ें थी जो आज हमने पढ़ी हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो फटाफट वीडियो को कर दो लाइक एंड चैनल को मार दो फटाक से सब्सक्राइब और अपने दोस्तों से भी करा दो यार। चलो जी, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो विच, तब तक के लिए जी गुड बाय दी, टेक केयर एंड मौज मस्ती करते रहिए। Bye bye.